और इसी बीच एक बड़ी खबर haryana से, सीएम manohar lal khattar का इस्तीफा, राज्यपाल को इस्तीफा सौंप दिया है haryana के सीएम manohar lal khattar ने। ये बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता दें, लगातार ही सरकार गिरने को लेकर यहां पर बातें चल रही थी। JJP के साथ जो गठबंधन में है haryana में मनोहर सरकार, उसी को लेकर लगातार यहां पर विवाद देखने को मिल रहा था। और haryana की सियासत से जुड़ी इस वक्त एक बड़ी खबर, मुख्यमंत्री manohar lal khattar ने इस्तीफा सौंप दिया है। ये बड़ी जानकारी इस वक्त न्यूज़ अठारह आपको दे रहा है। लगातार इसे लेकर चर्चाएं चल रही थी, JJP के साथ जो गठबंधन है उसे लेकर कुछ भी ठीक नहीं चल रहा था। काफी दिनों से लगातार ये खबरें आ रही थी और इसके साथ ही दुष्यंत गौतम की तरफ से सरकारी गाड़ियां भी वापस लौटा दी गई थी। अभी आ, हाल ही में ये खबर आई थी और उसके बाद लगातार ये माना जा रहा था कि कोई ना कोई फेरबदल जरूर देखने को मिल सकता है। जेपी नड्डा से भी दुष्यंत गौतम ने मुलाकात की थी, लेकिन इस बीच ये बड़ी खबर, राज्यपाल को इस्तीफा सौंप दिया है haryana के मुख्यमंत्री manohar lal khattar ने। और राज्यपाल को इस्तीफा सौंपने के बाद अब haryana की राजनीति गर्मा गई है। haryana की सियासत से जुड़ी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, मुख्यमंत्री manohar lal khattar ने इस्तीफा सौंप दिया है। तो बड़ी जानकारी इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर हम आपको बता रहे हैं। haryana की सियासत से जुड़ी हुई गृहमंत्री अनिल विज भी साथ में पहुंचे हैं राजभवन। मुख्यमंत्री manohar lal khattar ने इस्तीफा सौंपा है और माना जा रहा है कि सीएम चेहरा भी यहां पर बदला जा सकता है, क्योंकि लगातार इस तरह की खबरें आ रही थी कि वहां पर मुख्यमंत्री manohar lal khattar को लेकर जो विवाद हो रहे थे। और अभी haryana की सियासत से बड़ी खबर यह है कि अब यहां पर सीएम चेहरा बदला जा सकता है। भारतीय जनता पार्टी का जो JJP के साथ गठबंधन था वो फिलहाल टूट गया है, ऐलान ही अभी तक बाकी है, लेकिन अब माना जा रहा है कि कई ऐसी बातें थी जिसे लेकर दोनों पार्टियों के बीच कुछ भी ठीक नहीं चल रहा था। तो संजय भाटिया और नायब सैनी का नाम अब सीएम की रेस में आगे के, जल्द ही नए सीएम का ऐलान किया जाएगा। और लोकसभा चुनाव से पहले ये बड़ा फेरबदल haryana में देखने को मिल रहा है। मुख्यमंत्री manohar lal khattar ने इस्तीफा दे दिया है।